हिंदू धरम में पवित्र महीना माने जाने वाला श्रावन मास में शिवजी के निकलने वाली भक्ती मैं कावड यात्राओं के बाद शहर और नगरों में निकलने वाले भगवान शिवग के डोले निकाले जाते हैं गोगावा तहसील मुख्याले पर भी इसी कड़ी में भादो पक्ष के पहले सौमवार को नगर सेट भगवान नागेश्वर के ठाट बाट के साथ नगर ब्रहमन किया भगवान नागेश्वर की आगवानी करने के लिए श्रधालू उम्डे पालकी का फूलों से स्वागत किया गया महिलाओं ने आर्ति उतार कर मनवकामनाय मांगी यात्रा में भगवान महाकलेश्वर की भस्म श्रिंगार की जहांकी थी भगवान नाग नागेश्वर नगर की जंता का हालचाल जानने के लिए नगर मुख्याले के बिलखेड, रोड, स्थित, नाग, नगेश्वर मंदिर से नागेश्वर भगवान का डोलाचल समारों के रूप में निकाला गया पूरा नगर भक्ती में हो गया नगर के चप्पे चप्पे पर पुलिस की पैनी नजर थी करीब करीब एक किलो मीटर के रास्ते को तै करने के लिए चार से पाच घंटे लगे डोले में पधारिश रदालू भक्तों के लिए नगर वास्यों नी कई खाने पीने के पंडाल भी लगाए नागनागेश्वर मंदिर से भगवान पाल की में विराजमान होकर चार भक्तों के कंदों पर सवार होकर नगर के हलचल जाने को निकले शाही पाल की सवारी के साथ गुड सवारों के द्वारा भी केसरिया पता का हाथ में लिए आगे चल रहे थे नागनागेश्वर डोले के चल समारों के साथ साथ जहांकिया वा बैंड बाजे डोलताशे भी अकर्शन का केंद्र बने हुए थे चल समारों में भक्तों का तांता देखने को लग रहा था हर कोई अपनी मस्ती में मस जूम रहे थे डोले के साथ समारों में भक्ती में भजनों वगीतों की प्रस्तूती भी हो रही थी ऐसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाए